So hey guys, how are you? My name is Naman Paliwal. आज हम लोग आए nucleus coaching के अंदर और आज पूरा कैंपस टूर देने वाले हैं, Anna sir के साथ इंटरव्यू करने वाले हैं और यहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ भी इंटरेक्शन करेंगे। तो अभी हमारे साथ है Pranav sir. Thank you so much sir.
Thank you sir, thank you.
And sir यहाँ पर मैनेजमेंट में लीड है और यहाँ पे हमें थोड़ा गाइड करेंगे कि कौन कौन से कैसे कैसे ब्लॉक्स एंड ऑल। तो आइए अंदर आते हैं। सो सर आप बताना चाहेंगे सबसे पहले ये क्या है?
बेसिकली ये अकाउंट डिपार्टमेंट्स है, तो जो फीस वगैरह की जो भी रिलेटेड चीज़ें हैं वो सब चीज़ यहाँ पे सॉल्व हो जाती हैं।
तो नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर चलें तो
हाँ, तो इधर अपना स्टडी मटेरियल काउंटर है। बेसिकली जो मटेरियल डिस्ट्रीब्यूशन है, स्टूडेंट का किट हो गया, बैग हो गया, बाकी जो स्टूडेंट किट है वो सारा डिस्ट्रीब्यूशन काउंटर यहाँ पे है, तो वो हम स्टूडेंट यहाँ से रिसीव कर सकते हैं।
ओके, सो अगर हमें एडमिशन लेना, अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो उसके लिए फ्रंट एंड ऑफिस है, आइए।
तो बेसिकली ये पूरा फ्रंट का ऑफिस है, इस पे आपको एकेडमिक काउंसलिंग और एडमिशन काउंसलिंग दोनों चीज़ें हो जाती हैं। और यहाँ पे जो भी स्टूडेंट्स को क्वेरी है वो अपन यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं स्टूडेंट आकर के। बेसिकली एडमिशन के रिलेटेड सारी चीज़ें यहाँ पे हो सकती है सॉल्व बच्चों की।
और कोई भी क्वेरीज है वो भी यहीं पे सॉल्व होती है।
हाँ, डेफिनेटली एडमिशन से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो वो आपको यहाँ पे बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी।
सर ऑफिस टाइमिंग क्या रहता है अगर बच्चे आए तो पूछने के लिए?
अब यूजुअली तो 9 to 6 रहता है, बट अभी कोचिंग के हिसाब से अगर अपन बात करें तो हम 8 to 8 पे चलते हैं, तो 8 to 8 अपन बिल्कुल ओपन रहते हैं। आपको कोई भी क्वेरीज है तो 8 to 8 में अपन बात कर सकते हैं। उसके अलावा जो ऑफिस का नंबर है उस पर तो आप कभी भी कनेक्ट कर सकते हैं, उसका कोई इश्यूज नहीं, वो आप कभी भी फोन करके बात कर सकते हैं। जो भी कंसर्न लोग हैं वो आपसे कनेक्ट कर लेंगे तुरंत इमीडिएट।
ओके सो गाइज अब चलते हैं हम यहाँ पे क्लासरूम के अंदर बच्चों से इंटरेक्ट करते हैं, उन्हें कैसा लगता है। गाइज आइए और क्लासरूम में जो स्टूडेंट्स बैठे हैं हम उनसे पूछते हैं कि कोचिंग का पूरा एक्सपीरियंस। सो हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? बढ़िया। सो सबसे पहला मेरा क्वेश्चन रहेगा कि आप nucleus एकेडमी में पढ़ रहे हो, आपको कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है। आप nucleus एकेडमी में पढ़ रहे हैं तो और कोचिंग से ज्यादा आपने इसको प्रेफर क्यों किया?
भैया Anna sir हैं, वो इतना अच्छा पढ़ाते हैं, उनके पढ़ाई में मज़ा बहुत आता है इसलिए।
मजा बहुत आता है।
यहाँ सबसे पहली बात है कि सारे HOD पढ़ाते हैं, तो पढ़ने में मज़ा भी आता है और फील भी आ जाता है। हाँ।
तो Anna sir के बारे में कुछ चीजें बताइए जो बाकी फैकल्टीज से अलग है।
Anna sir की एक खास बात है कि वो लोगों के बारे में सोचते हैं, हम लोग के बारे में सोचते हैं। हम लोग के पेरेंट्स के पास बहुत ही मतलब कम फी में इतना बढ़िया नॉलेज दे रहे हैं, तो हमारे लिए और क्या हो सकता है। हम लोगों को एक IIT बना रहे हैं, कुछ हाई लेवल के लिए बना रहे हैं, हम लोगों के बारे में सोच रहे हैं, तो उनका ये बहुत ही अच्छा बात है।
ओके सो आप यहाँ पर IIT की तैयारी करने आए हैं, जब आप लोग के टेस्ट में कभी कभी कम मार्क्स आते होंगे तो आपके फैकल्टीज आपको मोटिवेट करते हैं, कैसे करते हैं?
मोटिवेट करते हैं और समझाते हैं कि ये तो एक पड़ाव है जो सबको गुजरना है, कभी अच्छे आएंगे कभी बुरे आएंगे, लेकिन मन निराश नहीं करना, हमेशा अपना हार्डवर्क दिखाना है। और टीचर्स हमेशा ना कहते हैं कि बच्चों के साथ कनेक्ट करते हैं और बहुत ज़्यादा सपोर्टिंग दिखाते हैं, जिसकी वजह से बच्चे भी ज़्यादा डीमोटिवेट नहीं होते और उस चीज़ को ज़्यादा लेके हैरस नहीं होते कम से।
ओके, सो हम और बच्चों से बात कर लेते हैं। सो आप बताइए कि आपने nucleus coaching को क्यों प्रेफर किया?
फैकल्टीज।
फैकल्टीज, एक ही answer, faculties, बेस्ट फैकल्टीज है।
हाँ, faculty is best preference मतलब।
आपका? सेम। सेम। या सो Anna sir के बारे में कुछ और आपको डिफरेंट चीजें बतानी जो उन्होंने बताई उनसे।
काफ़ी अच्छे से मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं और हर एक सवाल को कैसे अप्रोच करना है और अलग अलग तरीके से सॉल्व करना सिखाते हैं, तो काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं।
AG sir के बारे में आप कुछ बोलना चाहेंगे उनके पढ़ाने के तरीके के बारे में?
मतलब प्योर लॉजिकल और मतलब लॉजिक बिल्ड करना सिखाते हैं, मतलब किस तरह से लॉजिकली सवाल को सोच सकते हैं ताकि कितने भी टफ सवाल आए तो मतलब हर कॉन्सेप्ट प्रॉपर होता है, अगर प्रॉपर लॉजिक से सवाल को करेंगे तो वो सवाल हो ही जाते हैं। मतलब कॉन्फिडेंस आता है कि कितना भी टफ सवाल आएगा तो वो हम एटलीस्ट टैकल कर पाएंगे, एटलीस्ट मतलब अप्रोच कर पाएंगे, क्योंकि अगर प्रॉपर लॉजिक से हम काम करेंगे तो उनका मतलब बेसिकली ये होता है कि लॉजिक प्रॉपर करें और मतलब रट्टाबाजी पर नहीं करें, तो बस उसी में भी तो करवा रहे सर।
लॉजिक पे काम करते हो।
हाँ बिल्कुल बेसिकली।
ओके, सो गाइज इस बार आप लोग का होगा selection. Okay, thank you so much, thank you students.